आप लोगों को एक बाद जान करके काफी ज़्यादा हैरानी होगी एक बार मिकडॉनल कमपनी को एक छोटी सी गलती की वज़े से 20 करोड रुपे का फाइन भरना पड़ा था अब आप लोग सोच रहे होंगे इतनी बड़ी कमपनी से ऐसी क्या गलती हो गई जिस वज़े से इन्हें जो है इतनी बड़ी रकम में फाइन भरना पड़ा था तो चली आप लोगों को डीटेल्स में बताते हैं एक बार एक लेडी ने मिकडॉनल कमपनी से एक कॉफी और किया और जो कॉफी का कब है को जादा ही ठिंक था जिस वज़े से उस लेडी को पता नहीं चल पाया कि कब में मौजूद कॉफी कितनी गर्म है और जैसे ही उस लेडी ने कॉफी के कब को खोला गलती से कॉफी जो है उस लेडी के हाथ में गिर गया और उस लेडी का हाथ बुरी तरीके से जल गया तो इसी बात को लेकर के लेडी पहुँची जाकर के सीधा मिकडॉनल के आफिस में और वहाँ पर उस लेडी ने कहा इसमें सारी आपकी कमपनी की गलती है और मेरे हस्पताल का जितना भी बिल है ये सारा आपके कमपनी को भरना पड़ेगा उस लेडी की बात सुनकर के कमपनी की क्या गलती है देखिए अगर किसी गरम चीच को पैक किया जाता है तो उसके पैकेट के ऊपर कॉस्चिन होट लिखा होना चाहिए जबकि उस कॉफी के कप में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा था तो इसके बाद लेडी जाकर के पहुंची सीधा कोड में और वहां पे उ जिन से चार डिगरी ज्यादा गरम होती है और उन्होंने अपने किसी भी कॉफी के कप में कॉस्चिन होट नहीं लिखा था कोड में साबित होने के बाद मिकडॉनल कंपनी को जो है इसी चोटी सी गलती की वज़ए से 20 करोड रुपय का फाइन देना पड़ा उस लेडी को यह जानकर है आपनों को कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईए इसी तरी का और वीडियो देखना चाते हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए